हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज हमारे पास में 2022 मॉडल Hyundai Creta car है जो कि एक बेस वेरिएंट गाड़ी है और इस गाड़ी के अंदर सारी लेटेस्ट एसेसरी डाल के इसको टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी का एक वॉक राउंड हम लोग ले लें कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें कंपनी प्रोवाइड करती है। तो यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे वाइट कलर की हमारी क्रेटा ई वेरियंट गाड़ी है जो कि एक बेस वेरियंट है। फ्रंट साइड में ये कंपनी आपको ये जो ग्रिल देखने को मिल रहा है ये क्रोम वाला ग्रिल आपको प्रोवाइड नहीं करती है। तो यहाँ पर देखिए हम लोगों ने वही ग्रिल यहाँ पर डाला है जो कि आप देख पाएंगे। तो टोटल ये आपको भाई फाइव पीस में मिल जाते हैं ये ओई ग्रिल और एक यू शेप का पूरा ग्रिल मिल जाता है। तो ये टॉप वेरिएंट में देखने को मिलेगा आपको, लेकिन बेस वेरिएंट आपने ली है तो उसमें ये चीज़ नहीं मिलती है, तो कोई दिक्कत नहीं, आफ्टर मार्केट ये मिल जाता है। तो यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन कर दिया है। क्वालिटी आप देखिए काफ़ी बढ़िया है, शानदार है। Hyundai का लोगो भी इसमें बढ़िया दिखता है और ये जो ओई ग्रिल है प्रॉपर यहाँ पर फ्रंट साइड में इंस्टॉल भी हो जाती है। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे तो नीचे में देखिए यहाँ पर फॉग लैम्प्स भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, काफ़ी खूबसूरत है, बढ़िया है। तो इस तरीके के फॉग लैम्प भी इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। चलिए अब हम गाड़ी के म्यूज़िक सिस्टम की बात करेंगे। तो इस गाड़ी के अंदर आपको सिंगल लेन सिस्टम मिलता है और यहाँ हम देखेंगे तो यहाँ पर हम लोग इंस्टॉल करेंगे भाई जे बी एल के कंपोनेंट स्पीकर्स जो कि आप देख सकते हैं तीन सौ नब्बे वाट के, ये बैक साइड में इंस्टॉल करेंगे और फ्रंट साइड में जी टी ओ जो सीरीज़ आती है जे बी एल की वो करेंगे। तो दोनों ही कंपोनेंट स्पीकर का इंस्टॉलेशन इस गाड़ी में होने वाला है। तो आप यहाँ देखेंगे कंपोनेंट स्पीकर्स है यहाँ पर और ट्विटर भी अंदर ही डाल दिया गया इसके। तो फ्रंट साइड में और बैक साइड में बढ़िया बढ़िया जे बी एल के कंपोनेंट स्पीकर्स का इंस्टॉलेशन किया गया है जो कि बहुत बढ़िया साउंड प्रोवाइड करता है। तो ये देखिए पीछे में सी एस सेवन सीरीज़ वाला डाला हुआ है और सामने में फ्रंट टू डोर्स में डाला गया है जी टी ओ सीरीज़ का कंपोनेंट स्पीकर। तो आप यहाँ देखेंगे ये चीज़ डल चुकी है इसके अंदर। यहाँ पर हमारा जो डोर पैड है वापस से क्लोज़ कर दिया है। पावर विंडो का ऑप्शन इसमें मिल जाता है। साउंड क्वालिटी आपको ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगी। अभी स्टीयरिंग इनको निकाल लिया, इसमें क्रूज कंट्रोल हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं, स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल भी करने वाले हैं। तो देखिए स्टीयरिंग व्हील को बाहर निकाल लिया और इसके अंदर क्रूज़ कंट्रोल और स्टीयरिंग कंट्रोल भी डालने वाले हैं। अभी देखिए हम लोगों ने यहाँ पर, क्योंकि इस गाड़ी के अंदर कंपनी म्यूज़िक सिस्टम नहीं देती है, तो यहाँ पर 10 इंच का फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम डाला गया है जो कि आपको बढ़िया बी एम डब्ल्यू स्टाइल में देखने को मिलेगा। दस इंच का डिस्प्ले है, two plus thirty two G B variant है और डी एस पी के साथ में मिलता है। डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर इसके अंदर डला हुआ है। नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर फ्लोर लैमिनेशन डाला गया है। गाड़ी का जो कारपेट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए इसकी ज़रूरत होती है, तो यहाँ पर लैमिनेशन डाल दिया गया है। इसके ऊपर हम लोग सेवेंटी फ्लोर मैट डालेंगे जिससे गाड़ी और अट्रैक्टिव लगने लगेगी। तो आपने भी नई गाड़ी खरीदी है तो फ्लोर लैमिनेशन जरूर डलवा लें, इससे आपकी जो गाड़ी का मेन कारपेट है वो हमेशा प्रोटेक्ट रहेगा और स्मेल वगैरह भी नहीं आएगी पानी वगैरह लगने में। तो ये देखिए वाटर रेजिस्टेंट होता है, पूरे कारपेट को ये कवर कर लेता है और इसके ऊपर आप सेवेंटी मैट भी डाल सकते हैं। तो ये लैमिनेशन का काम भी यहाँ पर कर दिया गया है।
चलिए, गाड़ी की कुछ और भी एसेसरीज़ है, उसके बारे में जानकारी लेंगे। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो ये जो वाइट कलर की गाड़ी है, इसके अंदर कंपनी आपको स्टील व्हील देती है, लेकिन हम लोगों ने इसमें अलॉय व्हील्स डाले हैं। यहाँ हम बात करेंगे एक्स सी में तो क्रोम लाइन डोर वाइजर आपको देखने को मिलेंगे, जो कि ब्लैक कलर के हैं ए बी एस क्वालिटी के। ए बी एस क्वालिटी का प्रोडक्ट बढ़िया होता है, मतलब इसमें गाड़ी धूप वगैरह में खड़ी रहेगी तो इसका कलर वगैरह फ्राइड नहीं होगा। क्रोम लाइनिंग वाला है, मतलब सिल्वर कलर की लाइन उसमें आपको देखने को मिलेगी। इससे गाड़ी का जो लुक है काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाता है। अभी हम लोग बात करेंगे इस गाड़ी के लोअर गार्निश की। तो ये लोअर गार्निश भी आपको मिल जाता है आफ्टर मार्केट, और इसे इंस्टॉल करने से गाड़ी का जो विंडो वाला पोर्शन है काफ़ी खूबसूरत हो जाता है। तो देखिए वाइट कलर की गाड़ी में सिल्वर कलर की जो लाइन है इसको लोअर गार्निश कहा जाता है और लुक वाइज बहुत बढ़िया लगता है। तो सेट ऑफ फोर पीस मिलता है, मतलब चाहे चारों विंडो के पास में इसका इंस्टॉलेशन कर दिया जाता है। आप चाहें तो डोर हैंडल क्रोम लगवा सकते हैं या पूरा क्रोम किट कॉम्बो पैक भी क्रेटा गाड़ी के लिए मिल जाता है। नीचे में बात करेंगे तो यहाँ देखिएगा डायमंड कट के अलॉय व्हील्स यहाँ पर डाले गए हैं। बेस वेरिएंट के अंदर ये आपको मिलते नहीं है, लेकिन हम लोगों ने डाले। तो आर सेवनटीन यहाँ पर देखिए दो सौ पंद्रह बाय साठ आर सत्रह, मतलब सत्रह इंच के अलॉय व्हील्स और ट्यूबलेस टायर्स इसके अंदर डाले गए हैं आफ्टर मार्केट। तो आपने भी अगर क्रेटा गाड़ी खरीदी है बेस वेरिएंट तो अलॉय व्हील्स आपको आफ्टर मार्केट मिल जाते हैं, तो बढ़िया ईजिली आप इसे इंस्टॉल करवा सकते हैं और जो आपके स्टील व्हील है उसको एक्सचेंज भी कर सकते हैं। तो बढ़िया ये चीज़ है क्रेटा गाड़ी के लिए, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया और सस्ती भी मिल जाती है। तो ये देखिए यहाँ से इसका जो लुक आ रहा है काफ़ी शानदार आ रहा है। अभी हमारी जो गाड़ी है टॉप वेरिएंट की तरफ कन्वर्ट होने लगी है। अभी इस गाड़ी के अंदर बकेट सीट कवर्स और डलने हैं, सेवेंटी मैट डलना है। म्यूज़िक सिस्टम का आपको रिस्पॉन्स भी बताऊँगा किस तरीके मिलेगा। जो मैं आपसे बोल रहा था, जो फ्रंट साइड में दो स्पीकर डले हैं वो क्लब 605 ये वाले डले हुए हैं और जो कि बहुत शानदार है, हैवी क्वालिटी के ये जे बी एल के कंपोनेंट स्पीकर्स होते हैं। तो फ्रंट साइड में ये क्लब 605 डाला गया है क्रेटा गाड़ी के अंदर और बैक साइड में आपको मैं बताया था, तो दोनों ही कंपोनेंट जे बी एल स्पीकर्स के डाले गए हैं और इसका जो साउंड टेस्ट है काफ़ी ज़बरदस्त अभी मिलने वाला है। चलिए अभी हम लोग बात करेंगे इस गाड़ी के टच स्क्रीन की। तो 10 इंच का फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम है, कैप्टिव टच के साथ में मिलता है, तुरंत रिस्पॉन्स करता है, डी एस पी इनबिल्ट है और वाईफाई ब्लूटूथ ये तो आपको मिलेगा ही इसके अंदर। सब में अच्छी बात है नीचे में सारी बटनें दी गई है जो बी एम डब्ल्यू पैटर्न की है, 10 इंच का डिस्प्ले है, प्रॉपर क्रेटा गाड़ी के लिए मिलता है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी करके आप हैंड्स फ्री कॉलिंग की फैसिलिटी ले सकते हैं। इन इसके अंदर इनबिल्ट माइक तो लगा हुआ है, एक्सटर्नल माइक भी आपको मिल जाता है। यहाँ पर सारी सेटिंग्स वगैरह मिल जाएंगी कार की आपकी और लुक वाइज भी बढ़िया लगेगा। तो ये जो चीज़ है आप अपनी क्रेटा गाड़ी के लिए बिल्कुल प्रेफर कर सकते हैं। इससे गाड़ी का डैशबोर्ड का लुक तो बढ़िया बनता ही, साथ में एक बढ़िया सा टच स्क्रीन भी आपको मिल जाता है। अभी हम लोगों ने जो कंपोनेंट स्पीकर डाले हैं ना, उसमें आपको भाई एम्पलीफायर लगवाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये जो टच स्क्रीन है इसके अंदर डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर है जो कि साउंड आउटपुट के लिए काफ़ी बेहतर रिस्पॉन्स देता है। तो आप भी यदि क्रेटा गाड़ी के लिए एक बढ़िया सा डिस्प्ले देखना चाह रहे हैं तो ये डीएसपी मॉडल ज़रूर लगवाएं। इससे जो साउंड इफेक्ट मिलता है आउटपुट में स्पीकर्स को बहुत बढ़िया मिलता है। जीपीएस ट्रैकिंग आप यहाँ इसके अंदर देख सकते हैं, यहाँ दिया हुआ है। यहाँ पर सारी सेटिंग्स मिल जाएंगी आपको। देखिए ये है फाइल मैनेजर जिसके अंदर सारी फाइल्स फोल्डर्स आपको मिल जाएगा। दो पेन ड्राइव स्लॉट आपको मिल जाते हैं, पेन ड्राइव ला के गाने सुन सकते हैं। यहाँ हम बात करेंगे तो यहाँ पर इक्वलाइज़र इसका जो है बहुत शानदार है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। ब्लूटूथ डायलिंग पैड वगैरह भी इसके अंदर है। मोबाइल फ़ोन से जैसे ही आप ब्लूटूथ को कनेक्टिविटी देते हैं तो सारा जो डायल लिस्ट है आपकी सामने आ जाती है। यहाँ हम एंड्रॉयड देख सकते हैं। एंड्रॉयड टेन बेस ही आपको सिस्टम मिलता है। इसमें अगर मैं आपको बताऊँ इसकी ब्राइटनेस वगैरह जो सिस्टम की सेटिंग्स वगैरह, तो अबाउट में जाके देखेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा two plus thirty two G B internal storage. तो ये चीज़ें भाई आपको मिल जाती हैं इस क्रेटा गाड़ी के लिए। अभी मैं जो इक्वलाइज़र की बात कर रहा था ना, तो देखिए यहाँ पर ये जो इक्वलाइज़र है डीएसपी से कहा जाता है और ये साउंड आउटपुट के लिए बहुत बेहतरीन सिस्टम कहलाता है। तो यहाँ देखिए सारे के सारे बैंड्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जिस भी मोड में आपको करना है, जैसे स्पीकर की सेटिंग करनी है, तो सारा का सारा टच इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो आप भी अपनी क्रेटा गाड़ी के लिए ये वाला डिस्प्ले ज़रूर लगवाएं, बहुत बढ़िया इसका रिस्पॉन्स है और लुकिंग वाइज भी बहुत बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये इक्वलाइज़र जो कि बहुत शानदार है, डीएसपी के साथ में आता है। अभी हम बात करेंगे यहाँ पर और भी एप्लीकेशन, तो प्री लोडेड एप्लीकेशन आपको सारी मिल जाती है। अपने मोबाइल फ़ोन को हॉटस्पॉट ऑन करके इसके अंदर इंटरनेट कनेक्टिविटी वाईफाई के थ्रू आप ले सकते हैं। फिर गूगल मैप या फिर आप बात करें Facebook, WhatsApp, YouTube, full H D quality के वीडियो भी आप इसमें देख पाएंगे। इसके अंदर प्ले स्टोर है तो अपने पसंद के एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एफएम रेडियो का इसके अंदर सपोर्ट मिल जाता है। स्टीयरिंग कंट्रोल बटन जो हमारी अभी इंस्टॉल होने वाले इस बेस वेरिएंट के अंदर, वो भी इसके साथ में वर्क करेंगी। रिवर्स पार्किंग कैमरा भी वर्क करेगा, आपका रेडियो एंटीना भी वर्क करेगा, सारे स्पीकर्स भी वर्क करेंगे। तो ऑलराउंडर ये टच स्क्रीन क्रेटा गाड़ी के लिए मार्केट में अवेलेबल होता है। और यहाँ आप देख पाएंगे इसका जो एंड्रॉयड वर्जन है, एंड्रॉयड सेटिंग, कार सेटिंग, वो सारी की सारी मिल जाती है। तो कहने का मतलब जिस तरीके से आप अपने एक एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को चलाते हैं, सेम एज it is इस टच स्क्रीन को भी आप चला सकते हैं। तो ये two plus thirty two G B वाला डी एस पी वेरिएंट दस इंच का जो कि क्रेटा गाड़ी के लिए प्रॉपर आपको मिलता है। नीचे में बटन्स वगैरह भी इसकी प्रॉपर वर्क करती है। चलिए मैं आपको बताता हूँ स्टीयरिंग कंट्रोल बटन जो हमारी यहाँ पर लग चुकी है। देखिए यहाँ स्टीयरिंग कंट्रोल बटन्स लग गई है, क्रूज़ कंट्रोल भी लग गया है। और यहाँ पर आपको बताएं तो ये जो बटनें हैं प्रॉपरली अब यहाँ से वर्क करेंगे टच स्क्रीन से भी। तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे <clears throat> कंट्रोल बटन्स की, तो वो भी प्रॉपरली आपको यहाँ पर वर्क करते हुए मिल जाएगी। तो अभी देखिए ये हमारे जो क्रूज़ कंट्रोल है, स्टीयरिंग कंट्रोल है, वो यहाँ पर लगा दिया गया है और बढ़िया सा ये अब हमारी जो गाड़ी है काम करने लगी है। तो भाई यहाँ देखेंगे जो मैं वॉल्यूम को अप डाउन कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो आपने भी क्रेटा ई वेरिएंट गाड़ी ली है और उसमें ये सारा सामान लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल आफ्टर मार्केट सस्ता मिल जाता है और आप इस बेस वेरिएंट को बढ़िया सारा सामान लगा के Top वेरिएंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यह हमारा दस इंच का डिस्प्ले है जो कि आप देख पाएंगे काफ़ी बढ़िया है और अच्छा रिस्पॉन्स देता है।
चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ इसका फुल एच डी वीडियो का एक सैंपल बताता हूँ। उसके बाद में जो हम लोगों ने कंपोनेंट स्पीकर्स डाले हैं उसका एक साउंड टेस्ट भी आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर देखिए ये सैंपल वीडियो है, फुल एच डी क्वालिटी के साथ में आपको देखने को मिल रहा है। देखिए ब्लूटूथ कनेक्ट है तो यहाँ पर आप कॉल के लिए भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गया है, बढ़िया। तो ये सारी फैसिलिटी आपको इस टच स्क्रीन के अंदर मिल जाती है। क्वालिटी भी काफ़ी डिसेंट है, फुल एच डी है। आप यूट्यूब से भी फुल एच डी वीडियो ऑनलाइन चला सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन में से ब्लूटूथ कनेक्टिविटी करके लगा सकते हैं। मिरर लिंकिंग फैसिलिटी भी इसके अंदर मिल जाती है, तो ये भी अच्छी है। तो ऑल इन वन ये आपको मिल जाता है भाई एंड्रॉयड सिस्टम। तो चलिए अभी आप
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another.
दोस्तों जैसे कि आपने देखा जो साउंड की क्वालिटी काफ़ी डिसेंट है। अब हम लोग बात करें इस गाड़ी के बकेट सीट कवर की। तो देखिए बेज एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन के फुल बकेट सीट कवर्स इसके अंदर इंस्टॉल किए गए हैं। इंडिया से मैचिंग है तो लुक वाइज भी बढ़िया लगते हैं, क्वालिटी आपको अच्छी देखने को मिलेगी, स्ट्रेचिंग वगैरह अच्छी है, तो कंफर्ट आपको इसमें बहुत बढ़िया मिलने वाला है। तो आप भी अपनी क्रेटा गाड़ी के लिए इस तरीके के डिज़ाइन वाले बकेट सीट कवर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया लगते हैं और गाड़ी का जो इंटीरियर है वो भी बहुत बढ़िया बना देते हैं। तो दोस्तों गाड़ी के अंदर ऑलमोस्ट सारी ऐसी हम लोग ने इंस्टॉल कर दी है। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और भाई मिलता है ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।